बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बच्चों, मैंने आप लोगों को एफएससी की मैथ स्टार्ट करवाई हुई है सेकंड ईयर की, और मैंने आप लोगों को चैप्टर नंबर वन भी कंप्लीट करवा दिया, टू भी कंप्लीट करवा दिया, थ्री भी कंप्लीट करवा दिया, और मैंने चैप्टर नंबर फाइव भी आप लोगों को कंप्लीट करवा दिया। और मैंने चैप्टर नंबर फोर स्टार्ट किया हुआ है और उसकी एक्सरसाइज फोर पॉइंट वन कंप्लीट करवा दी, फोर पॉइंट टू कंप्लीट करवा दी, और मैंने ना फोर पॉइंट थ्री एक्सरसाइज स्टार्ट की हुई थी और उसका मैंने क्वेश्चन नंबर वन से लेकर क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन तक, ये क्वेश्चन नंबर वन से लेकर क्वेश्चन नंबर पंद्रह तक आप लोगों को कंप्लीट करवा दिए। और बच्चों क्वेश्चन नंबर सोलह, सतारह, अठारह, उन्नीस, बीस, ये पांच क्वेश्चन आप लोगों ने नहीं करने। इसके बाद हम स्टार्ट करेंगे क्वेश्चन नंबर इक्कीस। तो बच्चों क्वेश्चन नंबर इक्कीस और क्वेश्चन नंबर बाईस, और ये शॉर्ट क्वेश्चन के लिहाज से ना ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, और ये दोनों क्वेश्चन आप लोगों ने अच्छे से समझने हैं। और क्वेश्चन नंबर जो सा तेईस है ये लॉन्ग क्वेश्चन के लिहाज से वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। तो बच्चों ये लेक्चर शुरू करने से पहले अपने जो उनसे मोबाइल की जो सी ब्राइटनेस है ना उसको बढ़ा लिया करें, और आपने जो सी वीडियो की क्वालिटी रखनी है वो चार सौ अस्सी पे वीडियो देखनी है या आपने सात सौ बीस पे वीडियो देखनी है। और अपने जो उनसे मोबाइल की स्क्रीन है ना उसको हॉरिजॉन्टल कर लिया करें ताकि आपको ये पूरा वाइट बोर्ड साफ नज़र आए। तो बच्चों मेरे पास है क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर है मेरे पास इक्कीस, तवज्जो करनी है आप लोगों ने। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है कन्वर्ट करो इनटू, यानी मैंने इसका जोज नंबर ए ले लिया, हमने कन्वर्ट करना है स्लोप इंटरसेप्ट फॉर्म के अंदर। तो सबसे पहले आपको कुछ स्लोप इंटरसेप्ट फॉर्म का पता होना चाहिए। तो बच्चों स्लोप इंटरसेप्ट फॉर्म होती है y बराबर एम एक्स प्लस सी, इसको कहते हैं स्लोप इंटरसेप्ट फॉर्म। इसके बाद है टू इंटरसेप्ट फॉर्म कौन सी होती है, x over a plus y over b is equal to one, ये कहलाती है हमारे पास टू इंटरसेप्ट फॉर्म। इसके बाद है नॉर्मल फॉर्म। नॉर्मल फॉर्म कौन सी होती है हमारे पास, x cos theta plus y sine theta is equal to p. P से मुराद क्या है, परपेंडिकुलर डिस्टेंस। तवज्जो, रीजन से प-, रीजन से, अ, लाइन का परपेंडिकुलर डिस्टेंस। तो बच्चों ये आपकी क्या है, ये जो सी स्लोप इंटरसेप्ट फॉर्म का फार्मूला है, ये टू इंटरसेप्ट फॉर्म है, और ये आप लोगों की नॉर्मल फॉर्म है। यानी आपने ना इस मसावात को तब्दील करवाना है, कन्वर्ट करवाना है स्लोप इंटरसेप्ट फॉर्म के अंदर, टू इंटरसेप्ट फॉर्म के अंदर और नॉर्मल, नॉर्मल फॉर्म के अंदर। तवज्जो करिएगा। तो बच्चों सबसे पहले हम क्या बनाएंगे, इसको स्लोप इंटरसेप्ट फॉर्म बनाएंगे इसको। तवज्जो करिएगा। तो बच्चों इस तरफ हमारा सिर्फ क्या होना चाहिए, लेफ्ट साइड पर y, तो हम y को इस तरफ रख लेंगे। तो ये मेरे पास माइनस का फोर वाई मसावी, ये प्लस का टू एक्स है, इस तरफ आके माइनस का टू एक्स हो जाएगा, ये प्लस का अलेवन है, उस तरफ जाके माइनस का अलेवन हो जाएगा। अब क्या करेंगे, माइनस फोर को ना, क्योंकि हमें सिर्फ इस तरफ चाहिए y, तवज्जो कर, यानी आपने ना इस मसावात को इस तरह की शेप में, यानी ये शेप बनानी है, इस तरह की शेप बनानी है और उस तरह की शेप बनानी है। तवज्जो करिएगा। तो बच्चों ये माइनस का फोर मल्टीप्लाई है, इस तरफ जाके फोर क्या हो जाएगा, डिवाइड हो जाएगा। तवज्जो करिएगा, इसके टू एक्स के साथ भी डिवाइड हो गया और अलेवन के साथ भी डिवाइड हो गया। तो ये मेरे पास y मसावी, तो ये माइनस माइनस के साथ कैंसिल हो गया मेरे पास, दो एकम दो, दो दूनी चार, तो ये मेरे पास one over two into x minus minus plus eleven बटा फोर आ गया। तो बच्चों ये मैंने क्या बना ली, स्लोप इंटरसेप्ट फॉर्म। देख लें y, m और x और ये वाली c की वैल्यू, यानी अगर मैं बात करूं यहाँ से मैं m की बात करूं तो m मेरे पास एक बटा टू है, अगर मैं c की बात करूं तो c मेरे पास अलेवन बटा फोर है। तो बच्चों ये मैंने क्या बना ली, स्लोप इंटरसेप्ट फॉर्म, ये मेरे पास बन गई स्लोप इंटरसेप्ट फॉर्म। तवज्जो करिएगा। अब मैंने बनानी है two intercept form. Two intercept form इस तरह की बनेगी, तवज्जो करिएगा। तो बच्चों ये मेरे पास यहाँ पर क्या रह गया, मेरे पास ये, ये आ गया मेरे पास टू एक्स, तवज्जो करनी है आप लोगों ने, टू एक्स माइनस का four y plus eleven is equal to zero. हमें ना सिर्फ इस तरफ क्या चाहिए, प्लस का वन, पहले प्लस का वन बना लेंगे। ये आ गया टू एक्स माइनस का फोर वाई, ये माइनस प्लस का अलेवन है, इस तरफ आके माइनस का अलेवन हो गया। तवज्जो करिएगा। अब ना हमें यहाँ पर वन बनाना है, तो वन बनाने के लिए हम डिवाइड करवा देंगे। क्या करवा देंगे, डिवाइडिंग बाय माइनस अलेवन। तो क्या करेंगे, इसको डिवाइड करवा देंगे अलेवन के साथ, माइनस अलेवन के साथ divide, minus four y minus eleven के साथ डिवाइड, माइनस अलेवन बटा माइनस अलेवन के साथ डिवाइड, क्योंकि हमें इस तरफ वन बनाना है, यानी इस मसावात को ना इस शक्ल की बनानी है आपने। तवज्जो करिएगा।
तो बच्चों ये हमारे पास माइनस माइनस के साथ कैंसिल होके ये माइनस अलेवन माइनस अलेवन के साथ कैंसिल होके वन आ गया। मेरे पास टू एक्स बटा माइनस अलेवन नफ़ी नफ़ी जमा हो गया फोर वाई बटा अलेवन। अब ना एक्स के साथ भी कोई भी अददी सर नहीं होना चाहिए, कोई कोफिशिएंट नहीं होना चाहिए। वाई के साथ कोई भी अददी सर यानी कोफिशिएंट नहीं होना चाहिए। हम क्या करेंगे, एक्स के साथ हमने इस टू को ख़त्म करवाना है, वाई के साथ इस फोर को ख़त्म करवाना है, इस तरीके के साथ। तवज्जो करिएगा। तो बच्चों ये मेरे पास आ गया टू एक्स बटा माइनस अलेवन। हम क्या करेंगे, यहाँ पर टू के साथ मल्टीप्लाई भी कर देंगे, टू के साथ डिवाइड भी कर देंगे। तो ये मेरे पास आ गया प्लस फोर वाई आ गया। हम क्या करेंगे, फोर के साथ मल्टीप्लाई भी कर देंगे, फोर के साथ डिवाइड भी कर देंगे। तो ये वन इसी तरह आ गया। तो टू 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 के साथ कैंसिल होके मेरे पास एक्स ओवर माइनस अलेवन बटा टू प्लस फोर फोर के साथ कैंसिल होके वाई बटा अलेवन बटा फोर आ गया, इक्वल टू वन आ गया। तो बच्चों ये आप लोगों के पास क्या बन गई, टू इंटरसेप्ट फॉर्म। तो फिर हम कह सकते हैं ना, ए आप लोगों के पास क्या आ गया, minus eleven over two, B आप लोगों के पास क्या है, अलेवन ओवर फोर। तो बच्चों ये था आप लोगों का स्लोप इंटरसेप्ट फॉर्म और slope intercept two intercept form, ये हमने बना ली इस तरह की, यानी ये आप लोगों का आंसर है। यहाँ पर ये वाला आंसर है आप लोगों का। अब बनानी है हमने नॉर्मल फॉर्म। नॉर्मल फॉर्म बनाने का तरीकाकार सीख लें, तवज्जो करिएगा। तो ये मेरे पास क्या है, टू एक्स माइनस का फोर वाई और plus eleven equal to zero. ये प्लस का अलेवन है, उस तरफ जाके माइनस का अलेवन हो जाएगा। तवज्जो करनी है आप लोगों ने, प्लस का अलेवन उस तरफ जाके माइनस का अलेवन। अब ना आपने यहाँ पर ना डिवाइड करना है, तवज्जो करिए, ये स्टेप समझने वाला है। क्या करना है आपने, डिवाइड करना है। अब देखो यहाँ पर माइनस है ना तो माइनस ले लेंगे, अगर यहाँ पर कांस्टेंट के साथ प्लस होगा तो प्लस ले लेंगे। तो जो ये स्टेप की पॉइंट है आप लोगों का। देखो यहाँ पर कांस्टेंट के साथ अगर माइनस है तो माइनस आपने लेना है, अगर प्लस है तो प्लस लेंगे। डिवाइडिंग बाय, तवज्जो करनी है, डिवाइडिंग बाय, यहाँ पर माइनस है तो माइनस फिर ले लेंगे जज़र, फिर आपने एक्स के साथ वाला कोफिशिएंट, एक्स के कोफिशिएंट का स्क्वायर तवज्जो करनी है, प्लस वाई के कोफिशिएंट का स्क्वायर और ऊपर सारे का जज़र। तो बच्चों ये हमारे पास, मैं इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर लेता हूँ। तो ये मेरे पास आ जाएगा दो दूनी चार आ गया। मैं ना इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई करके आपको बताता हूँ, तवज्जो करनी है।
तो बच्चों ये मेरे पास इसको मैं सिंप्लीफाई करता हूँ तो ये दो दूनी चार आ गया, चार चार सोलह आ गया, तो यानी हमारे पास माइनस कितना आ गया, बीस आ गया। तो बीस को मैं इस तरह भी लिख सकता हूँ, यानी पाँच का जज़र और फोर का जज़र, पाँच चार बीस। तो बच्चों पाँच का जज़र चार का जज़र कितना आ गया, टू इंटू फाइव का जज़र, यानी मेरे पास आ जाएगा माइनस टू इंटू फाइव का जज़र आ गया। तवज्जो करनी है, इसको मैंने हल कर लिया। अब ना डिवाइड करवाएंगे इस वैल्यू के साथ पूरी इक्वेशन को, तो ये आप लोगों की नॉर्मल फॉर्म बन जाएगी। तो ये मेरे पास two x over minus two into five का जज़र minus four y over minus two into five का जज़र माइनस अलेवन बटा माइनस टू इंटू फाइव का जज़र। नॉर्मल फॉर्म बना रहे हैं हम। ये टू टू के साथ कैंसिल हो गया, माइनस एक्स ओवर फाइव का जज़र नफ़ी नफ़ी जमा दो दूनी चार टू वाई ओवर फाइव का जज़र, और ये माइनस माइनस के साथ कैंसिल, अलेवन बटा टू इंटू फाइव का जज़र। तो ये आप लोगों की बन गई नॉर्मल फॉर्म। ये कौन सी फॉर्म बन गई, नॉर्मल फॉर्म। अब ना उसके अंदर उसने ना उसके बाद उसने पूछा find the length of the perpendicular from zero comma zero, यानी आपका परपेंडिकुलर डिस्टेंस कौन सा होता है, ये आप लोगों का है perpendicular distance, perpendicular to distance. Perpendicular distance आप लोगों का है अलेवन, ये वाला परपेंडिकुलर डिस्टेंस है अलेवन बटा टू इंटू फाइव का जज़र। तो बच्चों ये था आप लोगों का क्वेश्चन नंबर इक्कीस का जोज नंबर ए। इसी तरह बच्चों एक जोज और हम कर लेते हैं, आप लोगों का कंसेप्ट अच्छे से क्लियर हो जाएगा। तवज्जो करनी है आप लोगों ने। ये जो उनसे मैंने रेड कलर में लिखा ना, ये आप लोगों ने ना ये फॉर्म बनानी है, स्लोप इंटरसेप्ट फॉर्म बनानी है, और आपने टू इंटरसेप्ट फॉर्म बनानी है, नॉर्मल फॉर्म बनानी है। और इसी तरह ना मैं इसका जोज नंबर ले लेता हूँ, सी जोज, सी जोज ले लेता हूँ। बी आपकी प्रैक्टिस के लिए छोड़ दिया। पंद्रह वाई माइनस आठ x plus three is equal to zero. तो बच्चों आपने इसको कन्वर्ट करवाना है किसके अंदर, स्लोप इंटरसेप्ट फॉर्म के अंदर, टू इंटरसेप्ट फॉर्म के अंदर और नॉर्मल फॉर्म के अंदर। तवज्जो करिएगा।
तो बच्चों हमने इसको तब्दील करवा, सबसे पहले हम बनाएंगे स्लोप इंटरसेप्ट फॉर्म। तो बच्चों इस तरफ सिर्फ y होना चाहिए, तो ये मेरे पास पंद्रह वाई मसावी, ये माइनस का आठ एक्स है, इस तरफ आके प्लस का आठ एक्स हो जाएगा, ये प्लस का थ्री है, इस तरफ आके माइनस का थ्री हो गया, ये पंद्रह मल्टीप्लाई इस तरफ आके पंद्रह क्या हो जाएगा, डिवाइड हो जाएगा इन दोनों के साथ। आठ बटा पंद्रह सात एक्स आ गया माइनस तीन बटा पंद्रह, ये पंद्रह मल्टीप्लाई था, इस तरफ आके डिवाइड हो गया। तो ये मेरे पास ये देख लें कौन सी फॉर्म बन गई, y m x plus c, यानी कांस्टेंट वैल्यू होगी। अगर मैं यहाँ पर एम की वैल्यू निकालना चाहूँ तो फिर एम किसके बराबर होगा, आठ बटा पंद्रह के। अगर मैं सी की वैल्यू निकालना चाहूँ तो सी मेरे पास किसके बराबर होगा, माइनस तीन बटा पाँच। तो बच्चों ये आप लोगों की बन गई कौन सी फॉर्म, स्लोप इंटरसेप्ट फॉर्म। अब आ, हमने बनानी है टू इंटरसेप्ट फॉर्म, तवज्जो करिएगा। तो बच्चों टू इंटरसेप्ट फॉर्म बनानी है तो इस तरफ आप लोगों का ना सिर्फ उस तरफ वन बनाना सबसे पहले। तो ये मेरे पास आ गया माइनस का तरतीब दे देंगे, माइनस का आठ एक्स प्लस का पंद्रह वाई और ये प्लस का थ्री है, उस तरफ जाके माइनस का थ्री हो जाएगा। तवज्जो करनी है। अब ना आपने यहाँ पर क्या बनाना है, प्लस वन बनाना है। प्लस बनाने वन बनाने के लिए हम क्या करवा देंगे, डिवाइड करवा देंगे। तो हम यहाँ पर लिख भी देंगे डिवाइडिंग बाय माइनस थ्री। तो ये माइनस आठ एक्स बटा माइनस थ्री प्लस पंद्रह वाई बटा माइनस थ्री और माइनस थ्री बटा माइनस थ्री। तो ये नफ़ी नफ़ी जमा हो गया, तो ये आठ बटा तीन सात एक्स आ गया, जमा नफ़ी नफ़ी हो गया, तीन पाँच पंद्रह पाँच वाई आ गया मसावी, तीन तीन के माइनस माइनस के साथ कैंसिल, तीन तीन के साथ कैंसिल होके वन आ गया। अब आपने क्या करना है, एक्स के साथ वाला ये ना ना अददी सर को ख़त्म करवाना है और वाई के साथ वाला आप लोगों ने अददी सर को ख़त्म करवाना है। वो कैसे ख़त्म करवाएंगे, तवज्जो करिएगा। तो ये मेरे पास है आठ एक्स बटा तीन, इस आठ को ख़त्म करवाना तो मैं क्या करूँगा, आठ के साथ मल्टीप्लाई भी करवा दूंगा और आठ के साथ डिवाइड भी करवा दूंगा। ये आ गया मेरे पास माइनस फाइव वाई। तो अब मैंने इस फाइव को ना ख़त्म करवाना है, यानी मैंने इस यहाँ पर प्लस लेके आना, यानी माइनस फाइव को ख़त्म करवाना है। तो मैं क्या करूँगा, माइनस फाइव के साथ मल्टीप्लाई भी करवा दूंगा और माइनस फाइव के साथ डिवाइड भी करवा दूंगा। तवज्जो करिएगा। तो ये मेरे पास वन इसी तरह आ गया। तो ये आठ आठ के साथ कैंसिल होके एक्स ओवर तीन बटा आठ नफ़ी नफ़ी ये फाइव इस फाइव के साथ कैंसिल होके प्लस आ गया, वाई बटा माइनस का एक बटा पाँच is equal to one आ गया। तो ये देख लें मेरे पास x over a y over b, यानी मेरे पास ये वाली फॉर्म बन गई। एक तो आपने टू इंटरसेप्ट फॉर्म बनानी थी, तो यहाँ पर अगर मैं ए की वैल्यू निकालूँ तो ए इंटरसेप्ट निकालूँ तो ये तीन बटा आठ है, अगर मैं बी इंटरसेप्ट निकालूँ तो माइनस का एक बटा पाँच है। तो इसी तरह अब मैंने बनानी है नॉर्मल फॉर्म, तवज्जो करिएगा। अब मैं बनाऊँगा नॉर्मल फॉर्म। नॉर्मल फॉर्म बनाने के लिए तो ये मेरे पास है माइनस का आठ एक्स प्लस का पंद्रह वाई और इक्वल टू, तवज्जो करनी है, और प्लस का थ्री इक्वल टू ज़ीरो। अब ना मैंने ना इस इक्वेशन को तरतीब दे दिया, ये प्लस का थ्री है ना, उस तरफ जाके माइनस का थ्री हो जाएगा। तो ये मेरे पास माइनस का आठ एक्स प्लस का पंद्रह वाई, ये प्लस का थ्री उस तरफ जाके माइनस का थ्री हो गया। अब है ना आपने क्या देखो, अब पता क्या करोगे, डिवाइड करवाओगे इस तरह। ये देखें मैं लिखूंगा डिवाइडिंग बाय, जहाँ पर माइनस है तो माइनस के साथ, माइनस के साथ डिवाइड करवाना है। तो कोफिशिएंट ऑफ एक्स का स्क्वायर, कोफिशिएंट ऑफ वाई का स्क्वायर। तो बच्चों तवज्जो करिएगा, तो बच्चों मेरे पास आ जाएगा। अब मैं इसको हल करूँगा ना तो ये माइनस अट्ठू आठ चौंसठ आ गया, पंद्रह का स्क्वायर लिया तो दो सौ पच्चीस आ गया। तो ये मेरे पास आ जाएगा, इसको मैं हल करता हूँ ना तो ये मेरे पास टू आठ नाइन आ जाएगा इस तरह माइनस, तो ये मेरे पास आ जाएगा। अब बना है मेरे ये वैल्यू बनेगी मेरे पास, इसको अगर मैं लूँगा तो ये माइनस सतारह का जज़र आ जाएगा, क्या आ जाएगा, माइनस सतारह आ जाएगा। इसको जब मैं हल करूँगा ना तो ये माइनस सतारह आ जाएगा, क्योंकि ये सतारह के बराबर है। तवज्जो करनी है। अब माइनस सतारह के साथ है ना, इस पूरी रकम के साथ डिवाइड करवा देंगे तो ये नॉर्मल फॉर्म बन जाएगी। ये देखिए माइनस आठ एक्स बटा माइनस का सतारह प्लस का पंद्रह वाई बटा माइनस का सतारह और माइनस का तीन बटा माइनस का सतारह। तो मैंने ना coefficient of x coefficient of y का स्क्वायर लेके ऊपर जज़र, यहाँ पर माइनस है तो माइनस, तो इसको जब मैंने हल किया तो ये सतारह का सतारह का ज, इसका जज़र बनना है सतारह और साथ ये वाला माइनस। अब माइनस सतारह के साथ है ना इस पूरी तीनों वैल्यू के साथ डिवाइड करवा देंगे, तो माइनस माइनस के साथ कैंसिल। तो ये मेरे पास अगर मैं एक्स को शुरू में लिख लूँ आठ बटा सतारह, तवज्जो करिएगा, जमा नफ़ी नफ़ी, तो ये हमारे पास अगर मैं y को लिखने के बाद y, y शुरू में लिख लिया और माइनस का पंद्रह बटा सतारह और ये माइनस माइनस के साथ कैंसिल होकर ये तीन बटा सतारह आ गया। तवज्जो करिएगा, ये देख लें, x ये कोज एल थीटा के बराबर है और ये y आ गया और ये वाली वैल्यू कोज थीटे के बराबर है और ये वैल्यू परपेंडिकुलर के बराबर है। उसने कहा रीजन से परपेंडिकुलर जो सा डिस्टेंस है ना वो आपने कैलकुलेट करना, वो किसके बराबर है, तीन बटा सतारह के बराबर है। तो बच्चों ये था आप लोगों का क्वेश्चन नंबर 21। आपने क्या करना था, स्लोप इंटरसेप्ट फॉर्म बनानी थी और दूसरे नंबर पे टू इंटरसेप्ट फॉर्म और तीसरे नंबर पे आपने नॉर्मल फॉर्म बनानी थी इस तरह, और चौथे नंबर पे आपने परपेंडिकुलर डिस्टेंस भी आपने कैलकुलेट करना था, वो है ये वाला परपेंडिकुलर डिस्टेंस कहलाता है। तो ये था आप लोगों का क्वेश्चन नंबर 21। इसके बाद हम करेंगे क्वेश्चन नंबर 22। तवज्जो, क्वेश्चन नंबर 22, check whether the two lines are parallel है, परपेंडिकुलर है या नेदर है। तो बच्चों आपको ना दो लाइनों की क्या दे दी, इक्वेशन दे दी। ये लाइन 1 है, ये वाली लाइन क्या है, 2 है। दो लाइनों की इक्वेशन दे दी, आपने ये बताना है क्या ये दोनों लाइनें पैरेलल हैं या परपेंडिकुलर है या नेदर है। नेदर का मतलब है कोई भी नहीं है। तवज्जो करिएगा, मैंने आप लोगों को बताया हुआ है अगर मेरे पास लाइन 1 और एंड लाइन 2 उस वक्त पैरेलल होती हैं जब एम वन बराबर हो एम टू के। जब भी दो लाइन की स्लोप अगर बराबर आ जाए एम वन एम टू, यानी पहली लाइन की स्लोप और दूसरी लाइन की स्लोप अगर बराबर आ जाए, इसका मतलब ये होता है ये दोनों लाइनें आपस में क्या हैं, पैरेलल हैं, आर पैरेलल। ये चीज़ें मैंने आप लोगों को पहले भी बताई हुई हैं। और इसी तरह अगर मेरे पास लाइन 1 एंड लाइन 2, हमारे पास उस वक्त दो लाइनें आपस में परपेंडिकुलर होती हैं इस तरह, दो लाइनें उस वक्त आपस में परपेंडिकुलर होती हैं जब इन दोनों लाइनों की स्लोप का product M one M two equal to आ जाए माइनस वन के बराबर। तो इसका मतलब होता है ये दोनों लाइनें आपस में क्या है, परपेंडिकुलर, आर परपेंडिकुलर होती हैं। तवज्जो करिएगा, अगर दो लाइनों की स्लोप अगर बराबर आ गई तो वो दोनों लाइनें आपस में क्या होती हैं, पैरेलल होती हैं। अगर दो लाइनों की स्लोप का प्रोडक्ट अगर माइनस वन के बराबर आ जाए तो वो दोनों लाइनें आपस में क्या होती हैं, परपेंडिकुलर होती हैं। और आपको ना लाइन अगर हमारे पास इस तरह लाइन दी गई हो ना, A X plus B Y plus C is equal to zero. इस तरह की लाइन में से ना स्लोप कैसे निकालते हैं, स्लोप निकालने का ये वाला फार्मूला होता है। अगर लाइन में से, अगर आपने इस तरह की लाइन हो ना आपके पास, लाइन की इक्वेशन, लाइन की इक्वेशन में से स्लोप आपने किस तरह निकालनी है ये आप सीख लें, तवज्जो करिएगा। स्लोप निकालने का फार्मूला होता है minus coefficient of X over coefficient of Y, coefficient of Y, यानी मैं कह सकता हूँ एम बराबर होता है माइनस ए ओवर बी के। ए क्या है मेरे पास, एक्स के साथ वाला कोफिशिएंट, बी क्या है, वाई के साथ वाला कोफिशिएंट। यानी स्लोप अगर इस तरह की लाइन हो ना, उसमें से स्लोप निकालने का ये वाला फार्मूला है आप लोगों का, minus coefficient of X over coefficient of Y. Coefficient of X क्या है, ए, कोफिशिएंट ऑफ वाई क्या है, बी। तो बच्चों ये वाला फार्मूला होता है। तो जो हम देखेंगे क्या ये दोनों लाइनें आपस में पैरेलल हैं या परपेंडिकुलर है। अगर दोनों की स्लोप अगर बराबर आ गई तो ये पैरेलल लाइन होंगी। तवज्जो करिएगा, स्लोप निकालेंगे। पहली लाइन की स्लोप हम यहाँ पर लिख भी देंगे, slope of line, line one, यानी slope of, slope of line one, slope of line, line one, यानी लाइन वन की स्लोप निकालने का तरीका, और इसको हम एम वन से ज़ाहिर करवा देंगे। तवज्जो करिएगा, ये माइनस आ गया, कोफिशिएंट ऑफ एक्स, एक्स का कोफिशिएंट कितना है two, coefficient of Y, Y के साथ अददी सर कितना है वन है, तो यहाँ पर क्या आ गया वन, तो मेरे पास एम वन मसावी आ गया माइनस टू। इसी तरह यहाँ पर निकाल लेंगे slope of line two, line two की स्लोप निकालेंगे तो इसको हम ज़ाहिर करवाएंगे एम टू के साथ। तवज्जो करिएगा, coefficient of X minus coefficient of X कितना है फोर, कोफिशिएंट ऑफ वाई कितना है टू, दो दूनी चार, तो मेरे पास आ गया माइनस टू, एम टू किसके बराबर आ गया माइनस टू। तो बच्चों ये देख ले, मेरे पास एम वन बराबर हो गया एम टू के। जब भी एम वन और एम टू बराबर हो जाए तो इसका मतलब क्या है, line one and line two are parallel. तो हम फिर कह सकते हैं ना line one and line two are parallel, यानी हमारे पास पैरेलल है क्योंकि दोनों की स्लोप क्या आ गई, बराबर आ गई। तो बच्चों ये था आप लोगों का जोज़ नंबर ए। इसी तरह बच्चों एक दो तीन जोज़ मैं और कर लेता हूँ, बाकी आप लोगों की प्रैक्टिस के लिए छोड़ दूंगा। तो जो करनी है आप लोगों ने।
तो इसी तरह मैंने जोज नंबर ले लिया बी, जोज नंबर बी आ गया मेरे पास three y is equal to two x plus five, और दूसरा हमारे पास लाइन है थ्री एक्स प्लस का two y minus eight is equal to zero. तवज्जो करनी है। अब ये हम देखेंगे दोनों लाइनें आपस में ये पैरेलल हैं, परपेंडिकुलर है या नेदर। नेदर का मतलब कोई भी नहीं। पहले इसको ना थोड़ा सा ना इसकी तरतीब सही करेंगे। टू एक्स प्लस फाइव आ गया और ये थ्री वाई को इस तरफ लिख दिया, कोई हर्ज नहीं है। टू एक्स ये प्लस का थ्री वाई इस तरफ आके माइनस का थ्री वाई और plus five is equal to zero. तो अब क्या करेंगे, इसकी स्लोप निकाल लेंगे। एम वन तो माइनस कोफिशिएंट ऑफ एक्स कितना है टू और कोफिशिएंट ऑफ वाई कितना है माइनस थ्री, तो माइनस माइनस के साथ कैंसिल होके एम वन मेरे पास आ गया दो बटा तीन। अब इस लाइन की स्लोप निकाल लेंगे, तवज्जो करिएगा। तो बच्चों इसको हम एम टू का नाम दे देंगे, एक्स के साथ minus coefficient of x three, coefficient of y कितना टू, तो ये मेरे पास एम टू किसके बराबर आ गया माइनस तीन बटा दो। अब क्या करेंगे, एम वन और एम टू बराबर नहीं है, तो अब ये परपेंडी पैरेलल तो हो नहीं सकती स्लोप। अब इसको चेक करेंगे परपेंडिकुलर के अंदर, तो मेरे पास M one M two is equal to minus one, तो एम वन की वैल्यू कितनी मेरे पास दो बटा तीन, एम टू की वैल्यू कितनी मेरे पास माइनस का तीन बटा दो is equal to minus one. तो ये थ्री थ्री के साथ कैंसिल, ये टू टू के साथ कैंसिल, तो मेरे पास minus one is equal to minus one आ गया। तो ये देख लें इन दोनों लाइनों की स्लोप का जो सा प्रोडक्ट है ना वो माइनस वन आ गया। इसका मतलब क्या हो गया, line one and line two are perpendicular. क्या होगी, दोनों लाइनें आपस में क्या होगी, परपेंडिकुलर। तो बच्चों ये था आप लोगों का बी जोज। इसके बाद एक जोज और हम कर लेते हैं और बाकी आप लोगों की प्रैक्टिस के लिए छोड़ देंगे, तवज्जो करनी है आप लोगों ने। तो ये बी जोज था। इसी तरह हम कर लेते हैं इसका जोज नंबर डी, तवज्जो करनी है। जोज नंबर डी आ गया हमारे पास four x minus y plus two is equal to zero और हमारे पास बारह एक्स माइनस का three y plus one is equal to zero. इसको भी चेक करेंगे ये पैरेलल लाइनें हैं या परपेंडिकुलर है या नेदर है, तवज्जो करिएगा। पहले हम ये स्लोप निकालेंगे एम वन, क्या था? Minus coefficient of x. Coefficient of x कितना है? Four. Coefficient of y, coefficient of y का यानी y का अददी सर यहाँ पर कितना है? माइनस वन, तो माइनस वन ले लिया। माइनस माइनस के साथ कैंसिल होके मेरे पास m one equal to आ गया हमारे पास फोर के बराबर। इसी तरह यहाँ पर भी इस यहाँ पर इस लाइन की स्लोप को हम एम टू का नाम दे देंगे। Coefficient of x minus coefficient of x और कोफिशिएंट ऑफ वाई, तो ये माइनस माइनस के साथ कैंसिल हो गया, तीन एकम तीन, तीन चार बारह, चार आ गया। एम टू मेरे पास फोर के बराबर। ये देख लें एम वन भी फोर आ गया, एम टू भी फोर आ गया। इसका मतलब हो गया एम वन बराबर आ गई हमारे पास एम टू। जब भी दो लाइनों की स्लोप अगर बराबर आ जाए तो इसका मतलब होता है line one and line two are parallel, यानी दोनों लाइनें आपस में क्या हो गई, ये पैरेलल होगी। तो बच्चों ये था आप लोगों का क्वेश्चन नंबर बाईस। नेक्स्ट हम करेंगे क्वेश्चन नंबर तेईस, तवज्जो करिएगा।